हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया अध्याय, एक नया चैप्टर, जिसका शीर्षक है सच्चा पुरस्कार, यानी कि सच्चा इनाम। तो बच्चों, सबसे पहले इस पाठ का परिचय जान लेते हैं। प्रस्तुत कहानी द्वारा लेखक हमारे समाज की दो प्रमुख समस्याओं की ओर हमारा ध्यान आकर्षित कराने का प्रयत्न कर रहे हैं। वे दो समस्याएँ हैं, बेईमानी और बाल श्रम। यानी कि हम क्या करते हैं, बेईमानी करते हैं और छोटे-छोटे बच्चों से परिश्रम यानी कि काम करवाते हैं। हम सबका कर्तव्य है कि हम बाल श्रमिकों की सहायता करें और उनके जीवन में आशा की किरण जगाएँ, जिससे वह हमेशा ईमानदारी की राह पर चलें। उनकी सफलता ही उनकी ईमानदारी का पुरस्कार होगा। तो आइए बच्चों, इस पाठ को शुरू करते हैं। आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा। राशिद और मुदित दो दोस्त थे जो सड़क के किनारे फुटबॉल पर अखबार बेचते थे। कुछ महीने पहले तक दोनों अखबार बेचने के साथ-साथ स्कूल में छठी कक्षा में पढ़ते थे, परंतु राशिद के पिताजी की मृत्यु के बाद वह अपनी बीमार मां के साथ पिता की दुकान पर बैठता था। अतः मुदित अकेला स्कूल जाता था। आज अखबार बेचने के बाद जब राशिद घर पहुंचा तो अपनी मां को घर पर न देखकर उसे कुछ तसल्ली हुई। चुपचाप ताला खोला और अंदर आकर दरवाजा बंद कर लिया। कांपते हाथों से जेब से एक बटुआ निकाला और मन में ही बुदबुदाया, बाप रे, इतने बड़े-बड़े नोट! अचानक दरवाजे पर आहट सुनकर उसने खुद को संभाला और चुपचाप दरी के नीचे बटुआ छिपाकर दरवाजा खोल दिया। सारा दिन घर पर ही पड़ा रहा। न तो मोहल्ले के बच्चों के साथ क्रिकेट खेलने गया और न ही मुदित के घर पढ़ने। रात में भी चैन से सो नहीं पाया। उसे करवटें बदलते देख उसकी अम्मी ने पूछा, क्या हुआ राशिद, सो क्यों नहीं रहा? जाड़ा लग रहा है क्या? उसने कहा, नहीं अम्मी, मैं ठीक हूँ, आप सो जाइए। रात भर राशिद खुद से ही लड़ता रहा। दिल कुछ कहता पर दिमाग कुछ और ही कहता। एक पल में सोचता, अम्मी बीमार हैं, महीनों से दुकान बंद पड़ी है, किराए के सौ रुपये भी बेकार जा रहे हैं। अगर इन पैसों को रख लूँ तो कितनी परेशानियां दूर हो जाएंगी। दूसरी ओर दिल की आवाज़ आई, राशिद, यह पैसा तुम्हारा नहीं है, इसीलिए इसे खर्च करने का तुम्हें कोई हक नहीं है।
फिर दिमाग पर ज़ोर देता, क्यों नहीं है? अम्मी की हालत अब देखी नहीं जाती, फिर भी काम करने जाती हैं। अगर पैसे हैं तो कठिनाइयों को कम क्यों न किया जाए? दिल ने फिर याद दिलाया, नहीं राशिद, तुमने तो पैगंबर और महापुरुषों की कहानियाँ सुनी हैं। दूसरों के पैसे से कठिनाइयाँ बढ़ती हैं, कम नहीं होती। दिमाग अपनी दलील देता, मैंने पैसे चोरी तो नहीं किए, किसी की जेब तो नहीं काटी। फिर मन से आवाज़ आई, फिर भी कुछ भी हो, तुम जानते हो यह किसका पैसा है? अगली सुबह अम्मी के काम पर जाने के बाद राशिद ने उस बटवे को दरी के ऊपर से ही छू कर देखा। मन में आया कि एक बार रुपए तो गिन लूँ, पर अगले ही पल जाने क्या सोचकर तेज़ी से बाहर निकल आया। अखबार बेचने के लिए चौराहे पर पहुँचा। उसे देखते ही मुदित ने पूछा, अरे ओ राशिद, तुझे क्या हुआ? अम्मी ने कुछ कह दिया क्या? राशिद ने मुस्कुराने का प्रयत्न किया और कहा, नहीं, कुछ भी तो नहीं हुआ। फिर अखबार वाले ने आकर दोनों को गिनकर अखबार दिए और वे दोनों चौराहे की हरी लाल बत्तियों के आसपास कारों, बसों और स्कूटरों के चारों ओर अखबारों की हाक लगाने लगे। एकाएक मुदित ने देखा कि हरी बत्ती का ध्यान किए बिना राशिद एक लाल कार के पीछे बेतहाशा दौड़ा चला जा रहा है। ज़ोर ज़ोर से कुछ बोल रहा है। यदि वह तुरंत ही राशिद का हाथ पकड़कर पटरी पर न खींच लेता तो राशिद ज़रूर उस पिछली वाली कार के नीचे आ जाता। मुदित उस पर चिल्लाया, पागल हो गया है क्या? डी एल सी तेरह सौ बानवे। हाँ वही थी, राशिद बुदबुदाया। मुदित ने गुस्से से पूछा, क्या रट लगा रखी है डी एल सी तेरह सौ बयानबे? बैठ जा आराम से। मुदित ने राशिद को ज़बरदस्ती पटरी पर बिठाते हुए कहा, आज तेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, ला अपने अखबार दे, मैं सब बेच दूँगा। उसने राशिद से अखबारों का बंडल खींचा और फिर से गाड़ियों के जमघट में जा पहुँचा। सारा दिन मुदित ने राशिद को अपनी जगह से उठने नहीं दिया। अखबार वाला आया तो उसी ने दोनों का हिसाब किया और राशिद के मना करने पर भी उसके हिस्से के आधे पैसे गिनकर राशिद की जेब में डाल दिए। फिर दोनों हाथ पकड़कर पटरी के किनारे बैठे पापड़ वाले के पास गए। रोज की तरह दो पापड़ लिए, उन पर ज़्यादा मसाला डलवाया और फुटपाथ पर ही बैठकर उसे खाने लगे। मुदित ने फिर प्यार से पूछा, हाँ अब बता, क्या हुआ है तुझे? राशिद ने वही जवाब दिया, नहीं, कुछ नहीं। देख यार, तू मुझे पागल मत बना। तू उस गाड़ी के नीचे आते आते बचा है, शुक्र कर परमात्मा का। मुदित ने उसे समझाया। राशिद ने मुदित से बिना आँखें मिलाए ही जवाब दिया, सच में यार कुछ नहीं है, बस हल्का सर दर्द है। अच्छा तो मत बता, तेरी मर्ज़ी। पर फिर कल से न मैं तेरे साथ अखबार भेजूँगा, नहीं तुझसे बात करूँगा, कहते हुए मुदित खड़ा हो गया। राशिद रुआसा सा होकर बोला, रुआसा होना यानी कि रोने का मुँह बनाते हुए। नहीं नहीं, बताऊँगा बताऊँगा, पर आज नहीं, कल। मुदित बोला, फिर पक्का वादा कर। राशिद बोला हाँ पक्का वादा। मुदित ने धीरे से पूछा अच्छा सुन, आज तू पढ़ने नहीं आएगा? राशिद ने चुपचाप न में सिर हिला दिया। दोनों उठे और धीमी गति से अपने घरों को चल दिए। रात को खाने के वक्त राशिद ने हिम्मत जुटाकर अम्मी से बात की। अम्मी, यदि कहीं से कुछ पैसे मिल जाएँ तो आपकी दवा लाकर सबसे पहले मैं दुकान का सामान लाऊँगा। हाँ बेटे, चिंता न कर, अब मैं ठीक हो रही हूँ, जल्दी ही कहीं से कुछ पैसों का इंतज़ाम करूँगी, अम्मी बोली। राशिद ने डरते डरते कनखियों से अम्मी की ओर देखते हुए कहा, और अगर हमें तुरंत ही पैसे मिल जाएँ तो? अम्मी चौंक पड़ी। तुरंत? तुरंत से क्या मतलब? राशिद का भी धैर्य खत्म हो चुका था। उसने धीरे धीरे अम्मी को पूरी बात बता दी। अम्मी, कल अखबार बेचते हुए मुझे वहाँ से एक बटुआ मिला। अम्मी ने कांपती आवाज़ में प्रश्नों की बौछार सी कर दी। जल्दी बता, कैसा बटुआ? किसका बटुआ? कहाँ है वो बटुआ? क्या तूने अब जेब काटना, पर्स छीनना तो शुरू नहीं कर दिया? दोनों का खाना वैसा ही पड़ा रहा। नहीं अम्मी नहीं, आपकी कसम, मैंने जेब नहीं काटी। राशिद की आवाज़ भर आ गई। कहाँ है बटुआ? तूने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अम्मी की आवाज़ में कठोरता थी। राशिद उठा, दरी के नीचे टटोल कर बटुआ निकाला और नीची आँखें करके कांपते हाथों से बटुआ अम्मी की ओर कर दिया। अम्मी ने दरवाज़ा बंद किया और राशिद को अपने पास बिठाकर आराम से पूछा, अब बता मुझे सारी बात, सच सच। राशिद ने बताना शुरू किया, कल जब मैंने लाल रंग की कार वाले साहब को अखबार दिया तो पिछली सीट पर बैठे एक छोटे बच्चे ने यह बटुआ खिड़की के खुले शीशे से बाहर फेंक दिया। मैं उसी समय कार के पीछे चिल्लाता हुआ दौड़ा भी, चिल्लाया भी, पर वह गाड़ी तेजी से आगे निकल गई। राशिद सिसकियाँ ले लेकर बोलता रहा, आपकी कसम अम्मी, मैं तो आज भी उस लाल कार के पीछे भागते भागते मरते मरते बचा हूँ। अगर मुदित मुझे पीछे न खींच लेता तो उस लाल गाड़ी के पीछे आने वाली कार के नीचे जरूर आ गया होता। मुझे तो उसका नंबर भी याद है अम्मी, डी एल सी तेरह सौ बयानबे। फिर तूने अब क्या सोचा है? अम्मी ने राशिद की आँखों में झांकते हुए पूछा। राशिद विनीत स्वर में अम्मी से बोला, अम्मी, मैं तो उसी समय से सोच रहा हूँ, पर अब तो मैंने तय कर लिया है कि यह बटुआ मैं उन्हें अवश्य लौटा दूँगा। शाबाश! अम्मी ने राशिद को सीने से लगा लिया। शाबाश मेरे बच्चे! अम्मी की आँखों में आँसू भर आए। अम्मी ने भी हिम्मत करके बटुए से नोट निकाले और गिने नौ हजार सात सौ तीस रुपये। अम्मी बोली, राशिद को अपने कानों पर मानो विश्वास नहीं हुआ। वह बोला, इतने पैसे अम्मी? अचानक वह कुछ सोचने लगा। फिर अम्मी के पूछने पर वह बोला, मैं सोच रहा था कि शनिवार और इतवार को वह लाल गाड़ी हमारे चौराहे पर नहीं आती। यह सुनकर अम्मी बोली, फिर तो इतने सारे रुपए हमें यहाँ दो तीन दिन और संभाल कर रखने पड़ेंगे। अब जो भी हो सोमवार को उन कार वाले साहब को यहीं ले आना, मैं खुद यह बटुआ उन्हें लौटा दूँगी। ठीक है अम्मी, राशिद ने संतोष की सांस ली। अगले दिन राशिद ने मुदित को भी सब कुछ बता दिया। मुदित ने बस इतना पूछा, फिर राशिद ने आत्मविश्वास के साथ कहा, फिर क्या हमें अब डी एल सी तेरह सौ बयानबे ढूंढनी है। बढ़िया, मुदित की आवाज़ में भी कोई संकोच नहीं था। सोमवार को संयोगवश वह लाल गाड़ी चौराहे पर नहीं आई, परंतु मंगलवार को राशिद एकदम चीखा, वह रही तेरह सौ बयानबे। वह बेतहाशा दौड़ता जा रहा था। अपनी फूलती सांस को संभालते हुए लाल कार वाले साहब से कुछ कहा और गाड़ी चौराहा पार करके बाई पटरी के पास रुक गई। दोनों दोस्त भी जल्द ही वहां पहुंच गए। राशिद की बातें सुनकर कार वाले साहब बहुत अचंभित हो गए। उन्होंने उसी समय उसके घर जाना चाहा, परंतु उन दोनों को अखबार वाले से हिसाब करना था। इस कारण कुछ देर रुककर राशिद उन्हें अपने घर ले गया। पर्दे की ओर से राशिद की माँ ने जब बटुआ कार वाले साहब की ओर बढ़ाया तो उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। वह बोले, भगवान जाने ये सपना है या? अम्मी बोली, साहब आप पैसे गिन लीजिए, राशिद ने मेरी कसम खाई है, उसने एक भी पैसा नहीं छुआ। साहब एकदम से बोले, ठीक है, पैसों की तो कोई बात नहीं है, पर इसमें जो दूसरे कागज थे, हे भगवान तेरा लाख शुक्र है। उन्होंने यह कहते हुए राशिद को अपने गले लगा लिया। उन्होंने झिझकते हुए अम्मी के आगे हाथ जोड़ते हुए कहा, अगर आप बुरा न माने तो मैं ये रुपये आपके बच्चे को पुरस्कार के रूप में भेंट कर दूंगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं जो आपको ऐसा ईमानदार बेटा मिला है। राशिद की अम्मी ने दृढ़ता से कहा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी, पर मैं चाहती हूँ यह जो भी करे अपनी हिम्मत और मेहनत से करे। अच्छा जी, बहुत बढ़िया। फिर साहब दोनों बच्चों को लेकर घर के बाहर गली में आ गए। वहाँ कार की मालकिन बैठी थी। उन्होंने राशिद की पीठ थपथपाई और उसे आशीर्वाद दिया।
उसके बाद तो लाल कार की वह मालकिन कई बार अम्मी से मिलने आई। इन लोगों के हालत देखकर उन्होंने निश्चय किया कि जैसे भी हो इनकी सहायता करेंगी। बड़ी मुश्किल से राशिद की अम्मा को उस सहकारी बैंक की सदस्य बनने पर सहमत कर लिया गया, जिसके मैनेजर लाल गाड़ी वाले साहब थे। सदस्यता के लिए आवश्यक शुल्क साहब ने अपनी तरफ़ से करा दिया, पर राशिद की अम्मी ने किस्तों में साहब को वह रकम लौटा दी। फिर नियमानुसार राशिद की अम्मी सहकारी बैंक से उधार लेकर अपनी दुकान चलाने लगी। कुछ दिनों बाद फिर एक ऐसी सुबह आई, मुदित ने राशिद के दरवाजे पर आकर उसे पुकारा। तो राशिद यूनिफॉर्म और जूते पहन स्कूल का बस्ता झुलाता अम्मी को खुदा हाफिज कहता बाहर निकल आया। अम्मी खुशी के आँसू पोंछते हुए मुस्कुरा रही थी। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? आशा करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आया होगा और आपने इसे क्या शिक्षा ली कि हमें हमेशा ईमानदार रहना चाहिए, कभी भी हमारे मन में बेईमानी का भाव नहीं आना चाहिए। तो बच्चों, इस सुंदर सी कहानी के लेखक हैं गुलाम हैदर। तो बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी ज़रूर कीजिए।